हेलो एब्रीवन, वेलकम टो टेक्षरमित आज की सेशन से हम जैनलिंग से रिलेटेड जो भी कमांड से उनको स्टेप बस्टेप समझेंगे कि कौन से कमांड का कभ यूज होता है और उनके एडवांटेज क्या क्या है तो हर सेशन में हम एक कमांड कवर करेंगे जिससे आपको जो भी कमांड से उनका पूरा प्रॉपर पता चले कि कौन से कमांड कभ यूज की जाती है तो जो पहले कमांड हम करेंगे वह है जर्णल रिसीवर के लिए अब ऐसा क्यों क्योंकि अगर आप लोगों ने प्रॉपर सेशन देखें तो आपको पता होगा कि जर्णल रिसीवर एक ऐसी कमांड है जो हमेशे जर्णल बनाने से पहले हम यूज करते हैं Reason यह है कि जब हम Journalais बनाते हैं तो उस टाइम पर जर्णल Receiver की नीड होती है तो इसलिए इसको हमने sequence में पहले रख़ा है सबसे पहले हम जर्णल Receiver के बारे में देखेंगे कि जर्णल Receiver पहले तो होता क्या है और फिर उसको कैसे यूज़ कर सकते है तो Journal Receiver क्या है इसको आप ऐसे consider कर सकते हुए Journal Receiver एक ऐसा container होता है जिसके अंदर journaling की सारी entries store होती है तो यह क्या करेगा suppose आपने कोई भी फाइल के उपर journaling implement की वी है और उस फाइल के उपर हमने enable करी है journaling तो उस case में क्या होगा जो भी journaling के entries होगी वो सारी इस हमारे journal Receiver के अंदर store होगी ठीक है फिर आप उस entries को किसी फाइल में travel करवा सकते हो या जैसा भी आपका requirement हो उस अकॉर्डिंग बट एक्चल जो आपकी journaling की entries होती है वो receiver में होती है तो आप receiver के लिए ऐसा definition दे सकते हो कि या तो आप कह सकते हो कि journal receiver एक ऐसा file है जहां पर सारे हमारे जो information है जो journaling के entries है वो store करता है या आप container word बोलो के तो वो जादा specific रहेगा कि journal receiver is a container which we use to hold the entries created at the time of journaling ठीक है तो यह हमारा है journal receiver के बारे में अब कोशन है था कि journal receiver बनाएगा कैसे है क्योंकि हमारा को पता है कि हमें journal link के लिए journal receiver की need है तो जनल receiver बनाने का best way यह है कि आपको यहाँ पर लिखना होगा CRT, JRN, RCV अब इस command को आप अगर properly देखोगे तो यहाँ पर 3-3 characters का कुछ combination है जैसे देखो CRT का मिनिंग क्या होता है create फिर है हमारे पास JRN, JRN का मिनिंग क्या होगा है Journal, RCV का मिनिंग क्या होगा Receiver ठीक है तो हम क्या कर रहे है, create कर रहे है journal receiver अब किसी भी command को आप directly आप ऐसे enter hit ना करके क्या कर सकते हो, इस पे आप लोगे F4 F4 लिने के बाद में आपको यह की screen show करेगा जहां पे आपको इसकी पूरी information भी मिलेगी प्लस जो भी parameter आपको provide करने है उसका area यहां पे मिलेगा बट अगर suppose आपको इसको और deep में पढ़ना है create journal receiver command को तो आप क्या करोगे simply इस white text के उपर यहां पे आप करोगे F1 जैसी F1 करोगे तो आपको इसका पूरा description मिलेगा कि general receiver क्या है restrictions क्या है और यह पूरा क्या क्या parameter हमका pass करते है यह सारी information यहां पे stored रहती है तो कुछ एक information को भी walkthrough मैं करवा देता हूँ यह messages है इससे related ठीक है जब भी आप general receiver अगर यूज कर रहे है तो इस टाइम पे कौन से कौन से exception message escape message generate हो सकते है वो सारा information यहां पे मिल जाता है अगर आप CL में इसको यूज कर रहे है तो इस टाइम पे यह information आपके लिए बहुत useful है क्योंकि अगर किसी भी type का error होता हो इस टाइम पे तो आप रिसीवर once a journal receiver is attached to the journal with the create journal ठीक है इसमें आपके लिखाव है कि अगर आपने एक बर journal receiver को journal से attach कर दिया जो किस से बनता है CRTJRN command से इसको हम next session में कवर करेंगे और change journal CHJJRN भी हमारे पास command है ठीक है तो उसके बाद के लिखाव है journal entries can be placed in it a preferred auxiliary storage pool ASP and a storage space threshold value can be specified for the journal receiver ठीक है तो यह ASP के value और threshold value हम set कर सकते है तो overall क्या बताया कि इस command की help से आप वो receiver बना सकते हो जिसको फिर बाद में आप journal से attach करके जो भी journaling के entries है उसको आप इसमें store कर सकते हो main point यह है कि journal entries को hold करता है अब इसके साथ restrictions क्या क्या है a journal receiver cannot be created in library qtemp तो पहला restriction यह है कि general receiver जो है वो आप qtemp library में नहीं बना सकते है फिर आता this command cannot be used to create general receiver for a remote journal अगर आप remote journal बनाने का try कर रहो इस command से तो वो work नहीं करेगा if the library to contain the general receiver is on an independent ASP then ASP lib ASP must be specified यह auxiliary storage pool वाला ASP उसके बार में दिया हुआ है कि कब इसको बनाना चाहिए but overall restrictions हम नहीं देखे यह थे कि qtemp में नहीं बनाना हमे और दूसरा हमें general receiver का remote उस पे भी remote general के लिए भी यूज नहीं कर सकते है फिर अगर इसको scroll down करेंगे यहां से तो यह सारे इसके information है जैसे receiver receiver name qualifier first specify the name of general receiver being created जो भी create करना है उसका specify कर दोगे name library the general receiver is created in the current library if no library is specified as the current library for the job qgp is used यह library के information नहीं देनी होती है फिर अगर मैं page down कर तो library name specify the library where the general receiver is to be created फिर यह कुछ ASP से related information है यहां पर star lib ASP अगर मैं इसको F4 लेकर आपको दिखाऊँगा यहां पर यह पूरी information है तो हम पहले तो यहां करते हैं receiver की entry try करते हैं बनाने का test rcv name और यहां पर हम दे देंगे name आप कुछ भी रख सकते हो फिर आपको देना होता library तो यहां गया library और ASP इसको अगर आप F1 लेकर इसके बारे में पढ़ सकते हो कि ASP कभ use क्या करना है storage space for the general receiver is located from the same auxiliary storage pool as the storage space of the general receiver library ASP identifier अगर यह information आप पढ़ सकते हो although हम इसमें इतना चीज़ नहीं करते हैं अभी के लिए हम basic ही cover कर रहे तो इतना need नहीं है but further sessions में में भी specific topic में हम यह चीज़ों को भी clear कर लेंगे storage general receiver threshold threshold देना होता है हमें इस पर आप F1 करोगे threshold के बारे में पता चल जाएगा यहां पर इस लिका the message CPF 7099 is sent to journal message queue if the journal has a MNGRCV user attribute यह सारी information आप रीड कर सकते हो अगर आपको अभी के लिए कोई change करना है but as far like अभी हम क्या करना है सिर्फ basic चीजे cover करना है तो उस case में आपको इन में कोई change as such करना नहीं पड़ेगा तो आप simply बस अपना general receiver का name और library mention कर सकते हो फिर आता है text यहां पर आप एक text डाल सकते हो आपको जैसे sample jrn rcv अब यह mandatory नहीं है आपके उपर है but मैं recommend करूँँगा कि जब पर आप general receiver बना रहे हो तो उस case में इसको वहां पर रखें text को इससे कहाई पर बाद में आप work object करते हो या कोई भी ऐसी information अगर आपको चाहिए receiver किस वज़े से बनाया था तो वहां पर आपको यह text मिल जाएगा कुछ और options भी रहता है अगर हम यहां से F10 करेंगे तो यह भी लेग आपको preferred storage unit इनके बारे में पढ़ने के लिए simple आप F1 करोगे तो पूरी information यहां मिल जाएगी या फिर IBM के official website पर यह आपको refer कर देगा फिर हमारे पास आता है authority, authority में क्या है exclude, library authority यह सारे authority से related information है page down करने पर और कोई field नहीं है तो यह एक हमारा overall structure है मेनलियम ने क्या क्या से यहां पर specify किया receiver का name sharmit1 library जहां पर आपको उसको create करना है और एक text term ने डाला sample jrn rcv अभी मैं enter करके देखता हूँ जैसे मैं enter किया तो यहां पर message क्या मिला journal receiver test rcv created in library sharmit1 ठीक है आप question आता है कि कैसे हम check करने कि create हुआ तो work obj और यहां पर आप लिख दूख test rcv ठीक है f4 ले सकते हो test rcv और library भी अगर चाहो तो दे सकते हो तो आपको यह दिखा देगा एक object बना है object का type क्या है हमारे पास star jrn rcv rcv क्या होता है एक container होता है जो journal की entries को hold करता है ठीक है library sharmit1 आ गया sample text अब यहां आप देखो text दिख रहा है तो अगर आपके पास कोई ऐसा object है जिसका आपको text description देखना है तो आप work भी जिससे check कर सकते हो यहां पर एगर 8 option लोग है तो बाकी information मिल जागी कब create क्या था किस user ने create क्या था कौन से system पे create हुआ है domain क्या है और page down करने से बाकी information भी हमें यहां से मिल जाएगी ठीक है तो यह एक पूरा process हमने देखा किस तरह से हम general receiver command का use कर सकते हैं किसी भी receiver को बनाने के लिए main main topic हमने यह cover किया कि general receiver होता क्या तो general receiver वह container है जिसमें journaling की entries को store करते है journaling process के time पे इसके लिए command कौन सा use होता है CRT-JRN-RCV create journal receiver एक बार आपने इसको create कर दिया फिर आप और को भी जिससे को verify कर सकते हो कि वह object बना या नहीं बना और फिर receiver को हम कहां पर attach करेंगे किसी journal में attach करेंगे और फिर उस journal के उपर आगे हम दिखेंगे कैसे हम जो हमने जैसे पूरास्ट का topic अब हम ने जैसे last session से एक initiative start किया था जिसमे हम कुछ questions पूछ रहे थे तो मैं आपको और question देता हूँ आज के लिए और फिर जब month end होगा तो हम decide भी करेंगे कि कौन कौन से वो users थे जिन्होंने correct answer किया और वो फिर comments को हम pen भी करेंगे journaling ये एक छोटा सा question है इसको ज्यादा आपको describe नहीं करना जस्त आप one और two-liner description इसमें दे सकते हो कि हम journaling को use क्यों करते हैं need क्या है हमारी ये एक simple question है ये questions का purpose वही है कि इससे आप लोगों को जो भी आपने लोगों ने अब तक पढ़ा है आप series पूरी refer कर रहे हैं तो उसका एक recall हो जाएगा कि क्या-क्या topic हम cover कर चुके हैं और यही questions आपको interview में भी help करेंगे तो मैं recommend करूँगा कि इसके आप answers comment section में mention करें और जो भी best comment होगा और जो fast comment करेंगा उनका answer को pin करेंगे जिससे बाकी जो community वाले हैं वो भी उसको refer कर सके हैं ठीक है तो इस session के लिए इतना ही था next session में बाकी topic discuss करेंगे so thank you for watching next session with.